Hi guys, welcome back to my channel fashionista. मैं हूं पूनम। सो, ये था मेरा rakhi makeup look. सो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये लुक। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे फर्स्ट मैं ले रही हूँ निविया सॉफ्ट क्रीम और इसे मैं एज अ मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ बिकॉज मेकअप करने से पहले हमें स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मैं ले रही हूँ ये एलेगल का कंसीलर और इसे मैं इस तरह से अपने आईलिड पर अप्लाई कर लूँगी बिकॉज फर्स्ट uh, हम पहले uh, मतलब आई मेकअप करेंगे, उसके बाद मैं फेस का मेकअप करूँगी। सो, इस तरह से मैं ब्यूटी स्पॉन्ज की हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ कंसीलर को। वैसे मुझे डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम नहीं है, बट uh, अगर आपको डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है तो भी ये कंसीलर बहुत अच्छा है, कवरेज बहुत अच्छा देता है। सो आप ये कंसीलर ट्राई कर सकते हैं। सो, इस तरह से मैंने इसे अप्लाई कर लिया है और मैंने आईब्रोज़ ऑलरेडी फिल की हुई हैं थोड़ी सी। सो मैं इस तरह से क्लीन लुक करने के लिए कंसीलर अप्लाई किया। देन मैं ले रही हूँ FACES CANADA का compact powder और इससे मैं कंसीलर को सेट कर लूँगी जिससे कि कोई भी क्रीज लाइन ना बने। इसके बाद मैं ले रही हूँ मेबलिन जेल लाइनर और मैं हल्का सा स्मोकी लुक क्रिएट कर रही हूँ। सो उसके लिए मुझे ब्लैक जो है बेस चाहिए। सो मैं इस तरह से अप्लाई कर रही हूँ जेल लाइनर को आईलिड पे, बहुत कम लिया है और उसके बाद मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ। इस तरह से आप देख सकते हैं मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। और सेम इसके बाद मैं ले रही हूँ Hilary Rhoda का Eyeshadow palette और इसमें से मैंने ये मरून शेड लिया है और इसे मैं इस तरह से आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ और ब्लेंड कर रही हूँ। इससे क्या होगा ना, पहले ब्लैक बेस लेने की वजह से स्मोकी इफेक्ट आएगा बिकॉज आप देख सकते हैं मैंने ड्रेस ऑलरेडी वेयर किया हुआ है, मरून कलर का ड्रेस है, तो इसीलिए मैं इस तरह का लुक क्रिएट कर रही हूँ। और देन मैं लोअर लैश लाइन पे भी इस तरह से अप्लाई कर रही हूँ सेम आई शेडो। और अब मैं लाइनर अप्लाई कर रही हूँ, विंग लाइनर ड्रॉ कर लूँगी मैं। बहुत ज़्यादा विंग नहीं किया है, थोड़ा सा करूँगी। सो, इस तरह से मैंने अप्लाई कर लिया है और ये सेम लाइनर है मेबलिन का, उसी को मैंने अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं लोअर लैश लाइन पे भी अप्लाई कर रही हूँ जिससे कि थोड़ा सा जो है ब्लैक के साथ स्मोकी इफेक्ट आए और अच्छा लुक आए और ब्लेंड कर रही हूँ।
इसी तरह से मैं सेम अपनी दूसरी आईलिड पे भी अप्लाई कर रही हूँ। इसके बाद मैं ले रही हूँ ये COLORBAR का प्राइमर और इसे मैं अप्लाई कर लूँगी अपने फेस पे। आई मेकअप डन हो गया है, लेंसेज मैंने ऑलरेडी वेयर किए हुए हैं। ये फ्रेश लुक के लेंसेज हैं ग्रे कलर में, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इसके बाद मैं ले रही हूँ ये L'Oreal का foundation और इसमें मेरा शेड है नेचुरल, ये बहुत नेचुरल ज़ीरो टू। ये बहुत ही अच्छा foundation है, coverage medium to high coverage है इसका और केकी नहीं बनाता है, स्किन को ग्लोई बना देता है काफ़ी। मतलब मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छा foundation है। सो मैं इस तरह से नेक पे, फोरहेड पे, सभी जगह इसको अप्लाई कर लूँगी। हाँ गाइज़, ये जो लेंसेज हैं मतलब नेचुरल लगते हैं, इतने ज़्यादा एकदम ऑड नहीं लगते हैं। सो अगर आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। उस लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी अगर मिला तो। सारे प्रोडक्ट के लिंक मैं मेंशन कर दूँगी, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। उसके बाद मैं आईब्रोज़ फिल कर रही हूँ अपनी और इसके लिए मैं ले रही हूँ पैलेट। ये है वेट एंड वाइल्ड का पैलेट और इसे मैं इस तरह से अपने आईब्रोज़ फिल कर, I think wet and wild का ही है, मैं नेम मेंशन कर दूँगी, मुझे याद नहीं है। इस पर मैंने रिव्यू भी बनाया हुआ है एक अलग से, सो आप वो भी चेक कर सकते हैं। उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। सो इसमें से मैं इस तरह से अपने आईब्रोज फिल कर लूँगी डार्क ब्राउन शेड लेके। इसके बाद मैं ले रही हूँ शिवाना कलर का ब्लश। ये बहुत ही नेचुरल ब्लश है और इसे मैं इस तरह से चिक्स पे अप्लाई कर लूँगी एंड चिन पे भी अप्लाई किया है मैंने थोड़ा सा, नोज़ पे भी अप्लाई कर लूँगी जिससे थोड़ा फेस पे जो है वो ग्लोईनेस रहे। उसके बाद मैं ले रही हूँ कॉन्टोर करने के लिए सेम आईब्रो पैलेट से ब्राउन शेड और इस तरह से मैं अपनी नोज़ कॉन्टोर कर रही हूँ और चीक्स भी कॉन्टोर कर लूँगी और देन मैं ब्लेंड कर रही हूँ। इसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ कंसीलर और सेंटर ऑफ द नोज़, जिससे कि ये जो है आ, मतलब लुक अच्छा आ सके, फ्रेश मतलब फेस को एक शार्प शार्पनेस मिल सके, उसके लिए मैं इस तरह से अप्लाई कर रही हूँ। इसके बाद मैं ले रही हूँ हाइलाइटर और ये है वेट एंड वाइल्ड का गोल्डन शेड हाइलाइटर। बहुत अच्छा हाइलाइटर है, बहुत ही आ, अच्छा ग्लो देता है। सो मैं इसे इस तरह से चिक्स पे, चिन पे, फोरहेड पे और नोज़ पे अप्लाई कर लूँगी एंड, एंड uh, मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ मतलब आईज़ में, इनर कॉर्नर्स में।
इसके बाद मैं ले रही हूँ ये शुगर का फेरी वेरी शेड है और ये बहुत ही प्यारा शेड है, मतलब मुझे हमेशा से बहुत पसंद रहा है ये शेड और मेरी ड्रेस के साथ परफेक्ट मैच हो रहा था, सो इसीलिए मैंने ये अप्लाई किया। और शुगर के लिपस्टिक्स बहुत अच्छे हैं, मतलब मुझे बहुत पसंद है पर्सनली, मैट है। इसके बाद मैं ले रही हूँ ये आ, maskara और इसे मैं इस तरह से अप्लाई कर लूँगी। ये है मेबलिन का maskara और इस तरह से मैंने लोअर लैश लाइन पे भी इसे अप्लाई कर लिया है। और देन मैंने बिंदी अप्लाई कर ली है छोटी सी। सो गाइज़ ये था फाइनल लुक। और हेयर्स के साथ मैंने ज़्यादा कुछ नहीं किया, हल्के से कर्ल किए हैं। और आपको कैसा लगा ये लुक ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। और इसमें मैंने जो इयररिंग्स पहने हैं ये भी मैंने ऑनलाइन परचेज़ किए हैं। अगर आप इनका लिंक जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको कैसे लगे ये भी बताइएगा। सो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.